अभी हम देखेंगे primary एंड secondary sources के बारे में। तो वो सोर्सेज जो कि indian history के अर्ली फेज को रिकंस्ट्रक्ट करने में मदद कर रही थी, उन सभी सोर्सेज को हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। तो दो कैटेगरी में यदि हम डिवाइड करते हैं तो इसी क्लासिफिकेशन को हम primary और सेकेंडरी कह लेते हैं। जैसे कि classification is based on relationship of sources, जैसे पर्टिकुलर डेवलपमेंट और टाइम पीरियड से रिलेटेड हो या नहीं है, इस बेसिस पे हम इनको कैटेगराइज करते हैं। जैसे primary सोर्सेज जो होता है ना, फर्स्ट हैंड होता है, तो राइटर के अकॉर्डिंग फर्स्ट हैंड का मतलब होता है कि आई विटनेस हो वो, तो वो इवेंट को बिल्कुल ठीक तरीके से डिस्क्राइब करे, उसको हमने फर्स्ट हैंड यानी कि primary जो है कह लिया। और सेकेंड सोर्स जो secondary sources होता है वो सेकेंड हैंड होता है, यानी कि राइटर जो है एक सेकेंड सोर्स से जो है चीज़ों को ले रहा है और वहाँ से जो है अपने आप की राइटिंग में जो है ये लिख रहा है। तो इनके नॉलेज जो होते हैं वो डिस्क्राइब करते हैं, वो जो अदर सोर्सेस हैं उससे डेराइव होते हैं। primary सोर्सेज जो होते हैं कंटेम्प्रेरी नेचर के होते हैं और secondary सोर्सेज जो होते हैं वो डिफरेंट टाइम पीरियड के होते हैं जो कि उसको इंटरप्रेट करते हैं। तो फर्स्ट सोर्सेज जो होता है, जो primary सोर्सेस होते हैं वो ओरिजिनल सोर्स कहलाते हैं और secondary सोर्सेस को हम कह लेते हैं कि उसमें ओरिजिनलिटी नहीं होती है। अच्छा, जो फर्स्ट सोर्सेस होते हैं ना वो ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं क्योंकि ये कंटेम्प्रेरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, और फर्स्ट सोर्सेज जो होते हैं वो डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन हमें दे पाते हैं उस इंसिडेंट की जहाँ पे जो है चीज़ें हो रही हैं। फर्स्ट सोर्सेस ये भी हमें दिखाते हैं कि ये बायसनेस से सफ़र करते हैं भाई, अब वहीं पे कंटेम्प्रेरी है तो जो भी है उसका टिल्टेशन जो है दिखेगा किस तरह का है। तो राइटर्स और पोएट जो कोर्ट पोएट्स होते थे, प्रीस्ट वगैरह जो होते थे, ऐसे स्कॉलर्स को हम फर्स्ट primary सोर्सेस कह सकते हैं जो ग्लोरीफाई करते थे उनके अचीवमेंट्स के, अपने मास्टर्स के अचीवमेंट्स को जो है ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के जो है बता देते थे। secondary सोर्सेज जो होता था ये पर्सनल बायस इसमें था नहीं, तो secondary सोर्सेज के ऑथर जो होते थे ये एंजॉय करते थे freedom to draw information from various sources, तो अलग अलग सोर्सेज से, और क्रिटिकली एग्जामिन करते थे कि यहाँ पे जो है किस तरह के अलग अलग ऑथर ने क्या लिखा है और उससे क्रक्स निकाल कर जो है यहाँ पे बताते थे। तो secondary सोर्सेज जो होता था एक लॉन्गर पीरियड को कवर करता था और जो है फर्स्ट सोर्सेज जो होता था एक शॉर्ट पीरियड में जो कंटेम्प्रेरी होता था वही लिखता था, तो उतने ही सोर्सेज को हम देखते थे। secondary सोर्सेज जो होता था वहाँ हमें क्रोनोलॉजिकल डिटेल्स जो है आ, मिलते थे और किस पीरियड से कितना डिफरेंट टाइम पीरियड में क्या हो रहा है उस वो चीज़ें जो है हमें आ, आ, बिना डिफ़िकल्टीज़ के मिल जाते हैं। secondary सोर्सेज जो होते थे वो लिमिटेशंस उनके थे are four sources from which information is drawn by writer specially when limited primary sources are available. तो यहाँ पे जो है लिमिटेड जो primary सोर्स है उससे secondary सोर्सेज को निकालना हो तो काफ़ी ये चैलेंजिंग होता था।
जैसे एग्जांपल्स हम देखें primary और secondary sources के, तो जैसे लिटरेरी सोर्सेस हैं, आर्कोलॉजिकल एविडेंसेस है, जो क्लासीफाइड किए जाते हैं primary और secondary sources में। तो जहाँ पे जो most of the literary work है ना, वो कैटेगराइज किया जाता है secondary सोर्स के कैटेगरी में। जैसे कि मोस्ट जो लिटरेरी वर्क्स है वो secondary सोर्स के कैटेगरी में आते हैं और most of the archaeological sources होते हैं उन्हें हम primary सोर्स कह लेते हैं। तो एविडेंसेस जो गैदर होते हैं ना एक्सकेवेशन और एक्सप्लोरेशन से, आ, वो फर्स्ट जो है सोर्स कहलाते हैं, because primary source कहलाते हैं, क्योंकि वो जो है उसी पीरियड के इवेंट्स के समय ही चीज़ें जो है वहाँ की मिलती हैं। और कुछ इंस्क्रिप्शन जैसे कि जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, रुद्रदामन जो है ये क्लासीफाई किए जाते हैं secondary सोर्स, क्योंकि ये इंस्क्रिप्शन जो है आ, बाद में के में जो है इसको लिखे गए थे। तो अब इन्फॉर्मेशन जो है पहले की इन्फॉर्मेशन ये जो इंस्क्रिप्शन देते हैं, तो भाई अब इन इंस्क्रिप्शन को तो हम secondary सोर्स काउंट करेंगे। लिटरेरी वर्क्स जैसे कि अर्थशास्त्र, कामांदक, नीतिसार और जो है हर्षचरित अब बाणभट्ट और जो है आ, ये primary नेचर के जो है हमें देखने को मिलते हैं फर्स्ट एंड जिनको कहेंगे हम। लिटरेरी वर्क्स जैसे कि मुद्रा राक्षस, विशाख विशाख दत्त <clears throat> secondary नेचर के होते हैं, क्योंकि विशाख दत्त जो है सिक्स सेंचुरी एडी में थे और इनकी बुक्स जो है मौर्यन पीरियड को बताती थी। पर्टिकुलर लिटरेरी वर्क्स जो है देखें तो उसको दो पार्ट में हम डिवाइड कर डिवाइड किए हैं, primary और secondary में, क्योंकि यहाँ पे जो है contemporary as well as non contemporary information भी लिटरेरी वर्क से मिल रही हैं। कल्हन का जो राजतरंगिणी था एक ऐसा सोर्स था जिसमें जो है हम देखते हैं कि हिस्ट्री इंडिया की महाभारत एज से ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक लिखी गई है। तो इन इवेंट्स को ट्वेल्थ सेंचुरी तक के इवेंट को जो है एक कल्हन ने जो है लिखा गया है। तो जहाँ जहाँ ये लग रहा है कि ये सोर्सेज जो है अपने कंटेम्प्रेरी लिखा हुआ है तो वहाँ पे primary सोर्सेज को मान लेंगे, और जहाँ पे जो है ये अपने समय के पहले की चीज़ों को लिख रहे हैं उसको secondary सोर्स मान लेंगे। Primary और secondary sources जो होता है इक्वली इंपॉर्टेंट होता है for the construction of early indian history. तो ये जो है दोनों बराबर हैं, एक दूसरे को सप्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट करते ये करेंगे, और ये जो है यूज़ होते हैं ऑथेंटिसिटी अदर सोर्सेज की एग्जामिन करने में। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने देखा primary और secondary sources पे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।